आजकल आप कहीं भी मॉल में जाइए, कहीं भी किसी शॉप पे जाइए या कहीं पे कोई स्टॉल लगा हो वहाँ जाइए, तो आपको अट्रैक्ट किया जाता है, ये ग्रीन प्रोडक्ट है, ऑर्गेनिक है और इसमें biodegradable है। इस तरह से जो भी चीज़ें you know अपने एनवायरनमेंट के लिए सस्टेनेबल होती हैं, उनके बारे में प्रचार किया जाता है। कुछ चीज़ों पे ऑर्गेनिक का लेवल लगाते ही वो ten to twenty percent, sometime it is fifty percent you know costlier as compare to normal चीज़। तो ये सही है कि गलत है? किसी ने कहा इसको बनाने में केवल ऑर्गेनिक चीज़ों का यूज़ किया गया है। अब how do you you know कि आपको ये ऑर्गेनिक चीज़ ही पता दिया गया, कोई प्रूफ तो दिया नहीं जाता है। तो अब यहाँ पे ग्रीन वॉशिंग कानून बनाया जा रहा है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम धनंजय है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस PhysiFin चैनल पे आपको कॉरपोरेट मैनेजमेंट और इस तरह से चीज़ें बताई जाती हैं जो आपको काफ़ी हेल्प कर सकती हैं डेली लाइफ में, Finance में, अपने करियर में। तो आजकल बाज़ार में ग्रीन व ऑर्गेनिक biodegradable शब्द का काफ़ी यूज़ तेज़ी से बढ़ रहा है। कई बार ग्रीन पैकेजिंग का भी दावा किया जा रहा है जिससे कि आपके ग्राहक जो कस्टमर है वो अट्रैक्ट हो सकें। इस प्रकार के जो भ्रामक विज्ञापन है, मतलब एडवर्टीजमेंट है, उनकी बिक्री पर पाबंदी लगाने के लिए सरकार ग्रीन वॉशिंग कानून लाने जा रही है। ग्रीन वॉशिंग का मतलब होता है कि पर्यावरण अनुकूल नहीं होने के बावजूद कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए green, clean, organic, eco friendly, carbon neutral जैसे शब्दों का जब इस्तेमाल किया जाता है तो कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट पे जब भी इन शब्दों का यूज़ करेगी तो वो एक स्कैनर लगाएगी, क्यूआर कोड लगाएगी और उसमें पब्लिक जब क्यूआर कोड को स्कैन करेगा तो बताएगी इन दावों के पीछे लॉजिक क्या है, सर्टिफिकेशन क्या है, किस सर्टिफिकेशन एजेंसी ने आपको ये बता प्रूव किया है कि आप ऑर्गेनिक हैं, आप क्लीन हैं, आप ग्रीन हैं, आप biodegradable हैं या क्या है। तो ये आपको देना पड़ेगा। पैकेजिंग 100% रिफाइंड मटेरियल से की गई है कि नहीं की है, इसका प्रमाण कोई अगर नहीं देता है तो उसके ऊपर जुर्माना लग सकता है। तो it is something very good for all of you, जिससे हम लोग आजकल दो चार हो रहे हैं और मॉल वगैरह पे जो प्रोडक्ट की भरमार पड़ गई है कि क्लीन और ग्रीन की, मुझे लगता है इससे इस पे भी कुछ अंकुश लगेगा।